नमस्कार दोस्तों, search research channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, गुस्सा, चिंता और डरने से हमारे शरीर के मुख्य अंगों पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, गुस्सा, चिंता करना और डरने से इनका कनेक्शन हमारे शरीर के मुख्य अंगों से होता है। अगर इन सभी प्रक्रियाओं को आप करते हैं या बार बार ऐसी अगर गुस्सा करते हैं, अगर आप चिंता करते हैं या किसी बात को लेकर हमेशा आपके मन में डर बैठा है, ऐसा करने से आपके मुख्य अंगों पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। ऐसा करने से आप अपने सेहत को खराब कर सकते हैं और आप एक बहुत बड़ी बीमारी के शिकार भी हो सकते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों, कुछ लोग रात में सोए रहते हैं और उसके बाद आज एकाएक उठकर बैठ जाना या किसी डर से या किसी अन्य कारण से भी, यह प्रक्रिया अगर प्रतिदिन होती है तो समझिए कि आपके मुख्य अंगों में कुछ प्रॉब्लम है जिसके वजह से ऐसा हो रहा है। दोस्तों, डरने से किडनी फेल होने का खतरा होता है। आइए इसके बारे में जान लेते हैं कि ये सभी प्रक्रिया होने पर क्या होता है। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकें, क्योंकि दोस्तों हम हमारे चैनल पर हेल्थ से संबंधित सारी जानकारियां देते हैं। दोस्तों, ज़्यादा गुस्सा करने से हमारा लीवर खराब होने का संकेत हो सकता है और ज़्यादा गुस्सा करने से हमारा दिमाग खराब भी हो सकता है। और दोस्तों, ज़्यादा गुस्सा करना हमारे सेहत के लिए नुकसानदायक होता है। दोस्तों, ज़्यादा गुस्सा करने से हमारे दिमाग में अन्य तरह के ब्रेन ट्यूमर जैसे कई बीमारियां होने का खतरा भी होता है। और दोस्तों, साथ साथ गुस्सा करने से हमारा लीवर खराब हो जाता है और हमारा भोजन सही से पच नहीं पाता है और जिसकी वजह से आपका सेहत भी खराब हो जाता है और चिड़चिड़ापन आपके अंदर आ जाती है। इसलिए दोस्तों, आपको अपने गुस्से पे नियंत्रण रखना होगा। दोस्तों, बात करें रात में सोते समय अगर आप गहरी नींद में सोए हैं और एकाएक उठ के बैठ जाना, ऐसा दोस्तों तभी होता है जब आपके मन में कोई विचार हो या आप किसी चीज़ को लेकर डरे हुए हैं या सहमे हुए हैं। ऐसे में आपको क्या होता है कि आप नींद में रहते हैं, उस बात का जब आप सोते समय नींद में ही आपको ख्याल आता है तो आप चौंक कर उठ जाते हैं। लेकिन दोस्तों, ऐसा करने से आपका किडनी कमज़ोर हो सकता है। और दोस्तों, बात करें डरने से, तो दोस्तों डरने से हमारी किडनी कमज़ोर होती है। इसलिए दोस्तों, हमें किसी भी चीज़ का डर अपने दिमाग में नहीं बैठाना चाहिए। ऐसा करने से हमारा सेहत खराब हो सकता है और आप गंभीर बीमारी के शिकार भी हो सकते हैं। दोस्तों, बात करें चिंता करने की, तो दोस्तों अत्यधिक चिंता करना हमारे सेहत के लिए हानिकारक होता है। दोस्तों, अत्यधिक चिंता करने से हमारा स्टमक और पाचन तंत्र यानी हमारा पेट और पाचन तंत्र खराब होने का खतरा होता है। ऐसे में आपका सेहत और कमजोर हो जाएगा और आप पेट की समस्याओं से परेशान हो जाएंगे। इसलिए दोस्तों आप इन सभी प्रक्रियाओं से अपने आप को दूर रखें। और दोस्तों बात करें अधिक तनाव करने से और दुखी होने से, दोस्तों अधिक तनाव और दुखी होने से हमारे हृदय और फेफड़े पे अत्यधिक प्रभाव पड़ता है। ये हमारे हृदय और फेफड़े को कमज़ोर बना देता है, जिससे आप कई गंभीर समस्याओं से परेशान हो सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आप स्वस्थ हों। अगर दोस्तों हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों हम हमारे चैनल पर हेल्थ से संबंधित सारी जानकारियां देते हैं।